Sridevi हमारी इंडस्ट्री की पहली फीमेल सुपरस्टार। Sridevi का वो रुतबा था कि हर एक प्रोड्यूसर डायरेक्टर उनकी बात मानने को तैयार था उनको अपनी फिल्म में लेने के लिए। लेकिन अपने स्टारडम के जब चरम सीमा पर Sridevi थी, तब उनका सामना हुआ एक दूसरे सुपरस्टार से और तब Sridevi की उस सुपरस्टार के सामने ज़रा भी नहीं चली। तो आज कब की और कैसे में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कब Sridevi का सामना हुआ मिथुन से और फिर कैसे मिथुन के सामने Sridevi की एक नहीं चली। ये बात है उस साल की जो Sridevi की लाइफ का सबसे इम्पॉर्टेंट ईयर था। जी हाँ, ईयर 89। इस साल Sridevi ने बॉक्स ऑफिस पर दो धमाकेदार फिल्में दी थी। एक थी chaalbaaz और दूसरी थी chandni. यही वो दो फिल्में हैं जिसके कारण Sridevi बॉलीवुड की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस बनी थी। हालांकि इससे पहले भी Sridevi अच्छी परफॉर्मेंसेस दे चुकी थी, लेकिन ये वो फिल्में थी जिसने Sridevi को बाकी सभी कॉम्पिटिटर्स से अलग हटकर एक ऊंचाई पर खड़ा कर दिया था। वैसे अगर 89 ईयर Sridevi के लिए इम्पॉर्टेंट था तो मिथुन के लिए भी ये साल बहुत खास था। यही वो साल था जो मिथुन को टॉप पर ले आया था और मिथुन ने रिकॉर्ड ब्रेक फिल्में रिलीज की थी। एक के बाद एक 18 फिल्में मिथुन की इस साल में रिलीज हुई थी, इसीलिए मिथुन का भी इंडस्ट्री में बोलबाला था। इसी साल Sridevi बॉक्स ऑफिस के सुपरस्टार MithunChakraborty के साथ एक फिल्म कर रही थी। ये फिल्म थी गुरु। जिस वक्त ये फिल्म शूट की गई थी तब Sridevi और मिथुन के अफेयर की खबरें काफी आई थी। यही कारण था इस फिल्म में जब Sridevi और मिथुन को कुछ इंटीमेट सीन्स करने को कहा गया तब Sridevi ने ये सीन्स कर लिए थे। लेकिन जिस टाइम ये फिल्म रिलीज होने वाली थी उस टाइम की Sridevi में और शूटिंग के वाली Sridevi में काफी फर्क आ चुका था। तब तक Sridevi और मिथुन का ब्रेकअप हो चुका था। साथ ही Sridevi एक स्टार बन चुकी थी और अब उन्हें इमेज की बहुत परवाह थी। यही कारण था कि जब गुरु फिल्म 89 में रिलीज होने जा रही थी तब Sridevi ने इस फिल्म के डायरेक्टर उमेश मेहरा से रिक्वेस्ट किया कि आप कृपया करके इस फिल्म में से हमारे जो इंटीमेट सीन्स है वो निकाल दो। उमेश मेहरा ने कहा कि स्टोरी की डिमांड है, क्योंकि गुरु फिल्म एक साउथ की फिल्म की रीमेक थी और साउथ की फिल्म में भी इस तरह के सीन्स थे, इसीलिए वहीं से इन सीन्स को ऐसे के ऐसे पिक्चराइज करके इस फिल्म में भी लिया गया है। इसीलिए जब डायरेक्टर ने कहा कि स्टोरी की डिमांड है, वो इन सीन्स को नहीं कट कर सकते हैं, तब Sridevi ने उनके खिलाफ लीगल एक्शन तक लेने की धमकी दे दी। घबराया हुआ डायरेक्टर जब मिथुन के पास पहुंचा और उन्होंने पूरी स्टोरी मिथुन को समझाई तो मिथुन ने उनसे यही पूछा कि जिस वक्त Sridevi को ये स्टोरी नरेट की गई थी तब क्या उन्हें इन सीन्स के बारे में बताया गया था या ये सीन्स बिना बताए हुए शूट किए। तो डायरेक्टर ने कहा कि ये सभी सीन्स Sridevi के साथ डिस्कस कर लिए गए थे और उन्हें पता भी था कि इस तरह के सीन्स होंगे, इसीलिए उन्होंने वो सीन्स दिए भी। लेकिन अब Sridevi नहीं चाहती है कि उनकी इमेज ज़रा भी ख़राब हो और वो मिथुन के साथ ऑन स्क्रीन इंटीमेट सीन्स देते नजर आए, जिस मिथुन के साथ अब उनके रिश्ते नहीं हैं। ये पूरी बात सुनकर मिथुन ने डायरेक्टर का डाउट वहीं पर क्लियर कर दिया। उन्होंने कह दिया कि जब Sridevi ने खुद अपनी मर्जी से ये सारे सीन्स दिए हैं, उन्हें सबकी नॉलेज थी और यही हाँ करके उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, तो अब तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, भले ही इस चीज़ के खिलाफ कोई लीगल एक्शन ही क्यों नहीं हो जाए, तुम अपनी जगह पर बिल्कुल सही हो। तो कुछ इस तरह की राय जब मिथुन से डायरेक्टर को मिली तो वो निश्चिंत हुए और फाइनली इस फिल्म को उन सभी सीन्स के साथ रिलीज़ किया गया। और यही वो इंसिडेंट था जब सुपरस्टार होने के बावजूद Sridevi की मिथुन के सामने नहीं चली थी। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.